गुड इवनिंग एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूँ सभी बहुत अच्छे होंगे। तो हम लोग डिस्कस कर रहे हैं all India Sainik school entrance examination previous year के पेपर को हम लोग डिस्कस कर रहे हैं 2019 सेट सी का जो वही पेपर है फॉर क्लास सिक्स्थ। तो हम लोग जो वो सबसे पहले जो वो मैथमेटिक्स को जो वो हमने डिस्कस करना जो वो स्टार्ट किया है। डिटेल में जो वो हम लोग देख रहे हैं कि क्या-क्या जो वो आपको पूछा जाता है, आपको जो पता चल जाएगा कि कैसे कैसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। फिर आप जो वो उन क्वेश्चन की जो वो ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करिए। तो हम लोग जो वो मेरे ख्याल से क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन तक जो वो डिस्कस कर चुके हैं। जो आपको शाम के टाइम जो वीडियो मिली थी उसमें हम फोर्टी वन क्वेश्चन नंबर तक डिस्कस कर चुके हैं शायद। Forty one distance covered by yes forty one को जब हम लोग डिस्कस कर चुके थे। इसमें लिखा था कि पाँच किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चलने पर किसी दूरी को जो वो ट्वेंटी एट घंटे में पूरा किया जाता है। तो यदि गति जो वो दो किलोमीटर बढ़ा दी जाए तो दूरी जो वो कितने किलोमीटर में पूरी होगी। तो ये हमने लास्ट टाइम जो वो डिस्कस कर लिया था। अगर आपने जो वो पिछले प्रीवियस ईयर की वीडियोस, तो पिछले पार्ट की जो वीडियोस है वो जो वो नहीं देखी है तो उसको भी आप कंटिन्यूटी में जो वो देखते रहें। अगर आपने जो वो अभी नहीं देखी है, अगर आप देखना चाहते हैं तो प्ले लिस्ट जो वो बनी हुई है all India Sainik school entrance examination 2019, उसमें जो वो सभी पार्ट जो मैंने डाल दिए हैं, उसको जो आप पार्ट वन से लेकर के पार्ट टेन इलेवन जितने भी हुए हैं वहाँ तक आप देख लें। तो चलिए फिर ज़्यादा विलंब ना करते हुए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 42 से। क्वेश्चन नंबर 42 है, a piece of wire seven upon eight metre. इस कैमरे को यहाँ से हटा दिया जाए। यस, देखिए क्या क्वेश्चन है। काफ़ी अच्छे अच्छे आज के क्वेश्चन है और काफ़ी सारे क्वेश्चन जो वो आज हम डिस्कस कर लेंगे, क्योंकि आज हमारे पास जो काफ़ी लंबा टाइम है और 25 मिनट की वीडियो में जब हम लोग 42 से चल रहे हैं लगभग 50 तक मेरे ख्याल से पहुंच जाएंगे। देखिए क्या क्वेश्चन है, इसने बोला कि पीस ऑफ वायर है, तार की एक चोटी सेवन एट्थ मीटर लंबी दो चोटी में टूट गई। ठीक है, चोटी लिखा है यहाँ पे, ये पीस ऑफ वायर है, ऐसे समझिए वायर है, ठीक है, पीस वायर का पीस है। तो इसने बोला कि ये जो वो सेवन एट मीटर लंबी है, ठीक है, इसने बोला long broke into two pieces, दो पीसीज में मैंने जो उसको तोड़ दिया, ठीक है। तो ये बोल रहा है कि one piece was one fourth, ये जो वन पीस है वो वन फोर्थ है, तो दूसरा पूछा है। इसको आप ऐसे समझिए, एक जो वो यहाँ पे पाँच मीटर लंबा जो वो एक तार है, ठीक है। तो अगर मैंने जो बीच में से इसको काटा तो तीन मीटर जो वो वो छोटा पीस था, तो ये कितना बचा, ये दो मीटर बचा होगा। कैसे निकलेगा, फाइव में से थ्री माइनस करेंगे तभी जो वो टू निकलेगा। तो इसका मतलब है आप जो वो इस बड़े वाले फ्रैक्शन को सेवन एट को जो वो माइनस सेवन एट को माइनस कर दीजिए वन अपॉन फोर से, ठीक है। तो seven upon eight minus one upon four, तो इधर ही कर लेते हैं, व्हाइट बोर्ड पे जाने की ज़रूरत है नहीं क्योंकि ये बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन है। आपको पता होना चाहिए जब भी कभी फ्रैक्शन में जो वो हम लोग प्लस या माइनस करते हैं तो आपको जो वो एलसीएम लेना पड़ता है। और आपने जो पढ़ा है कि एक ट्रिक, कि जब एलसीएम में जो वो एलसीएम जो वो दो नंबर जो वो ऐसे हो कि एक दूसरे का मल्टीपल है, ठीक है, देखिए फोर का मल्टीपल एट है, या उल्टा बोलें तो एट का जो वो फैक्टर फोर है, ठीक है, या आपने ऐसे देखा होगा कि जो बड़ा नंबर है जैसे एट है, क्या वो इसके मल्टीपल में आ रहा है? यस आ रहा है, तो इसलिए बड़ा नंबर ही एलसीएम होता है, ठीक है, प्रोडक्ट एलसीएम नहीं होगा यहाँ पे, जो एट है वो एलसीएम होगा। अगर एक दूसरे का फैक्टर और मल्टीपल हो, ऐसे नंबर हो तो आपने पढ़ा है डायरेक्ट कि आपको जो वो सॉल्व नहीं करना है, आपका जो नंबर है बड़ा नंबर है जैसे एट है यहाँ पे, तो वही एलसीएम होगा। एलसीएम मतलब लीस्ट कॉमन मल्टीपल। फिर आप क्या करते हैं, एट को जो वो एट से डिवाइड करेंगे तो आ जाएगा one, one multiply by seven, seven आ जाएगा। फिर माइनस है तो माइनस, तो एट को आप फोर से क्या करेंगे डिवाइड, पहले डिवाइड ऊपर वाले से मल्टीप्लाई, ये आपने पहले पढ़ा हुआ, हुआ है। तो यहाँ पे आ जाएगा फोर से डिवाइड करने पर टू, टू से वन मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाएगा टू, तो सेवन माइनस टू आ जाएगा five, five over eight is the answer. तो फाइव ओवर एट देखिए कहाँ पे है, five over eight B will be the right answer. काफ़ी अच्छा क्वेश्चन था, आपको जो वो एलसीएम आना चाहिए, प्लस माइनस करना जो वो फ्रैक्शन में आना चाहिए, ठीक है। और क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है forty three, what is the missing number in the sequence two five ten fourteen eighteen twenty three twenty six thirty two. काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है अभी। इसमें देखिए क्या है, पहले लिखा है इसने टू और फाइव, टू और फाइव के बीच में देखिए तो अगर डिफरेंस वाला लॉजिक लगाएं तो मैं देख रहा हूँ कि यहाँ पे जो वो आ, क्या हो रहा है, देखिए मेरे ख्याल से देखिए टू का जो वो, मैं इसको थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ, इसका पैटर्न ढूंढने की कोशिश करते हैं क्या जो वो यहाँ पे लॉजिक काम करेगा। अगर मैं डिफरेंस चेक करूँ तो यहाँ पे थ्री का डिफरेंस है, यहाँ पे फाइव का डिफरेंस है, अगर आगे देखूँ तो फोर का डिफरेंस हो गया, आगे भी फोर का डिफरेंस है और आगे पाँच का डिफरेंस है, शायद आगे जो वो थ्री का डिफरेंस है और आगे कितने का डिफरेंस है, twenty six thirty two, four five six, यहाँ पे सिक्स का डिफरेंस आ गया, ठीक है। इसमें अगर देखें तो यहाँ पे क्या हो रहा है, थ्री और फाइव में जो वो देखिए three five four, four five three, ठीक है, फिर सिक्स आ रहा है, इसका मतलब ये जो वो काम नहीं कर रहा है हमारा। Three five four four five three six, ये जो वो कुछ यहाँ पे जो डिफरेंस वाला जो लॉजिक है वो काम नहीं कर रहा है, इसलिए आप कुछ और चेक करिए, डबल डिफरेंस चेक कर लेते हैं, ठीक है। थ्री और फाइव में डिफरेंस जो वो टू का है, या फाइव और फोर में डिफरेंस वन का है, ठीक है, माइनस वन का है, और यहाँ पे फोर और फोर और फोर में डिफरेंस जीरो का है, ठीक है, फोर और फाइव में वन का है, यहाँ पे जो वो टू का डिफरेंस है, ठीक है, माइनस टू बोल दो, ठीक है, सॉरी माइनस टू नहीं, हाँ फाइव में से थ्री कैसे आएगा, माइनस टू करके ही आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे जो वो मेरे ख्याल से ये भी जो वो काम नहीं कर रहा है। तो अगर आपको जो वो कहीं ऐसा जो वो हो जाए कि आपको जो वो देखिए ये जो सिंपल से क्वेश्चन होते हैं इसमें जो वो आ, क्या जो वो आपने चेक करना होता है, क्योंकि ये जो वो काफ़ी ऐसा तो नहीं है कि बहुत बड़े एग्जाम में जो पूछा गया क्वेश्चन है आपको जो वो ऐसे देखना पड़ेगा कि टू का स्क्वायर हुआ, आ, फिर प्लस वन हुआ, फिर यहाँ पे फाइव का स्क्वायर तो हुआ नहीं, लेकिन ऐसा लॉजिक जो वो यहाँ पे काम नहीं करेगा। इसमें बिल्कुल सिंपल सा जो वो लॉजिक काम करेगा कि आपने जो अगर ऐसे डिफरेंस चेक करिए नहीं काम किया, डिफरेंस काम नहीं कर रहा है, आप जो ऐसे अल्टरनेट जो वो चेक करिए, जैसे जैसे एक छोड़ के देखिए तो टू से टेन बना, टेन से एटीन बना, एटीन से ट्वेंटी सिक्स, ऐसे चेक कर सकते हैं, फिर एक छोड़ के देख सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे मेरे ख्याल से टू और टेन के बीच में एट का डिफरेंस है। टेन और एट के बीच में, एटीन के बीच में भी एट एट का डिफरेंस है और एटीन और ट्वेंटी सिक्स के बीच में भी एट का डिफरेंस है। एट का डिफरेंस आगे करेंगे तो ट्वेंटी सिक्स प्लस एट जो वो कितना हो जाएगा, मेरे ख्याल से थर्टी फोर हो जाएगा। थर्टी फोर जो वो हमारा आंसर भी हो जाएगा। अब एक बार जो इसको भी चेक करते हैं फाइव फोर्टीन, क्योंकि यहाँ पे अल्टरनेट में दूसरे वाला भी तो चेक करना है हमें। तो फाइव और फोर्टीन में जो वो मेरे ख्याल से नाइन का डिफरेंस है, फोर्टीन और ट्वेंटी थ्री में नाइन का डिफरेंस है और यहाँ पे भी नौ दस ग्यारह बारह नाइन का ही डिफरेंस है। तो thirty four will be the right answer. देखते हैं थर्टी फोर ऑप्शन में है या नहीं है। यस, सबसे पहले ही sorry second will be the right answer thirty four. Next question पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। इसने बोला कि तीस आदमी है, तीस man can do a piece of work in sixteen days. Thirty जो वो आदमी है वो जो वो काम को करते हैं सोलह दिन में, ठीक है। इसने बोला how many days आठ मैन, अब जो वो आठ मैन हो गए तो वो जो वो कितने दिन में काम करेंगे इसको, तो आठ मैन जो वो कितने दिन में, इसको मान लिया मैंने एक्स, ठीक है। तो यहाँ पे आपको पता है कि आठ ही लोग जो वो काम करेंगे। पहले जो वो थर्टी कर रहे थे तो सोलह दिन लग रहे थे, अब आठ कर रहे हैं तो जो वो ज़्यादा दिन लगेंगे। तो इसको जो वो कैसे कैलकुलेट किया जाए, काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। देखिए देखिए एक बार फिर से जो वो क्वेश्चन को ज़रा समझते हैं, क्योंकि इस टाइप के जो वो क्वेश्चन आपको एग्जाम में जो वो देखने को मिलेंगे, तो इसको जो वो कैसे सॉल्व किया जाए, जो भी टाइम और वर्क वाला क्वेश्चन है उसको जो वो कैसे हम लोग जो वो देखेंगे। जैसे यहाँ पे लिखा है तीस आदमी है, कुछ काम करते हैं सोलह दिन में ख़त्म करते हैं, तो आठ आदमी जो वो कम है तो वो जो वो ज़्यादा टाइम लेंगे। तो इस क्वेश्चन को कैसे किया जाए वो जो वो आपको ध्यान से समझना है। मैंने जो पहले बात किया था कि जैसे अगर जो वो आदमी बढ़ जाएगा तो टाइम जो वो कम लगेगा, ठीक है, मतलब कि ये जो वो एक दूसरे के अपोजिट होता है। तो आप जो वो इसको डायरेक्ट भी जो वो ऐसे लिख सकते थे कि पहले पर पहले आपको जो वो बेसिक्स समझना पड़ेगा कि ऐसे क्यों हुआ। तो मैं तो डायरेक्ट भी कर सकता हूँ, जैसे मैंने लिख दिया यहाँ पे थर्टी, ठीक है, multiply by sixteen, thirty multiply by sixteen, और इस साइड लिख दिया मैंने एट मल्टीप्लाई बाई एक्स। तो एक्स मान लिया मैंने जो कि मैंने निकालना था, एक्स ये एट जो वो यहाँ पे डिवाइड हो जाएगा, एट टू जा होता है सिक्सटीन और यहाँ पे थर्टी टू जा सिक्सटी, तो सिक्सटी डेज जो वो आपको यहाँ पे लगेंगे, जो कि हमारा राइट आंसर हो जाएगा सिक्सटी डेज। लेकिन ये जो सिक्सटी डेज है वो जो वो आया कैसे, वो जो आपको थोड़ा सा समझना पड़ेगा। देखिए क्या करना था आपने, आप इसको ऐसे सोचिए कि जैसे आ, कुछ काम हो रहा है, ठीक है, तो तीस दिन में, ठीक है, सॉरी तीस दिन में नहीं, आ, मतलब थर्टी अपॉन एट अगर मैं लिखूँ कुछ इस तरह से, देखिए कि कहाँ चला गया, एक मिनट रुकिए, एक मिनट, हाँ ऐसे देखिए, एक तो यहाँ पे डबल टाइम्स वो ये आ चुका है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ पे देखिए सिक्सटीन डेज़ है, क्योंकि डेज़ ही तो हमने निकालना है, तो सिक्सटीन डेज़ ये ये जो आगे जो काम हुआ तीस मैन, तो वो जो वो मैंने अपोजिट कर दिया, ठीक है। आप इसको भी कर सकते हैं ऐसे वन अपॉन थर्टी, ठीक है। और ये जो डेज़ है सिक्सटीन डेज़, ये हमने निकालना है, तो एक को मान लिया मैंने एक्स, और दूसरा जो वो कितना दिया है वन अपॉन थर्टी दिया है, दूसरी बार जो क्वेश्चन दिया था कि आठ जो वो यहाँ पे मैन है, तो वन अपॉन एट मैंने यहाँ पे लिख दिया। आपको जो वही क्रॉस मल्टीप्लाई करना है, ऐसे क्रॉस मल्टीप्लाई, तो ये जो एक्स है ये चला गया ऊपर, तो ये बन गया एक्स, और एक साइड जो वो क्या आ जाएगा, जो थर्टी है डिवाइड हो रहा है, ये जो मल्टीप्लाई हो जाएगा सिक्सटीन से, सिक्सटीन मल्टीप्लाई बाई थर्टी, और ये जो यहाँ पे एट है ना, ये जो यहाँ पे वन अपॉन एट है, ये जो वो मल्टीप्लाई हो जाएगा ऊपर जाके, मतलब कि एट जो यहाँ पे डिवाइड हो जाएगा, तो एट टू जा सिक्सटीन, और यहाँ पे थर्टी टू जा सिक्सटी। आप इसको ऐसे जो वो सोच सकते थे पहले, तभी जो वो क्वेश्चन सॉल्व होगा। Sixty days will be the right answer. और नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी फाइव, ये भी काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। इसने बोला राम है, श्याम है और मोहन भी है, ठीक है। वो जो वो दौड़ रहे हैं तो इसने बोला कि राम की जो स्पीड है वो सेवेंटी फाइव रिस्पेक्टिवली बोला है ना आगे, तो इसका मतलब राम पहले है तो उसकी स्पीड पहले लिखी है, श्याम बाद में है तो उसकी स्पीड फिफ्टी है, मोहन इसके बाद है तो उसकी स्पीड थर्टी है, ठीक है। इसने बोला कि after how much they will they meet together for the first time running with the same speed. काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। एक इसी टाइप का क्वेश्चन है कि जैसे घड़ी की सुई एक घड़ी में जो वो यहाँ से स्टार्ट हो रही है, दूसरी यहाँ से, ये कहाँ जैसे आपस में मिलेगी, कुछ इस टाइप का क्वेश्चन है। या एक बेल वाला क्वेश्चन पूछता है कि एक घड़ी, सॉरी एक बेल जो वो बजी तो एक जो वो इतने मिनट के बाद बजी, ठीक है, दूसरी पाँच मिनट के बाद, ऐसे ही कुछ। फिर ये बोलेगा कि कितने मिनट के बाद जो वो सभी घड़ियाँ, सभी सॉरी घड़ी नहीं, सभी बेल जो वो आपस में बजेगी। इसमें जो वो एक ही लॉजिक काम करेगा, एलसीएम। एलसीएम का होता है लीस्ट कॉमन मल्टीपल। तो आपको जो इन तीनों का मल्टीपल निकालना था, आपको आंसर मिल जाएगा seventy five, fifty and thirty. तो सेवेंटी फाइव आपको मैंने एक ट्रिक बताया था कि आपको जो वो कैसे चेक करना है एलसीएम, तीन नंबर हो चाहे जो मर्जी हो, आपको सबसे बड़ा नंबर लेना है सेवेंटी फाइव। सेवेंटी फाइव देखिए क्या इन दोनों के टेबल में जो वो आता है कि नहीं आता है, तो सेवेंटी फाइव जो वो इन दोनों के टेबल में नहीं आता है, थर्टी के टेबल में ना इसके टेबल में। तो सेवेंटी फाइव टू जा कितना होता है वन फिफ्टी, तो ऐसे चेक करना है, वन फिफ्टी आता है इसके टेबल में आता है इसके टेबल, तो one fifty will the LCM one fifty. अब वन फिफ्टी जो वो यहाँ पे मिनट में आ रहा है, क्योंकि जबकि आपको जो वो ऑप्शन आवर्स में मिल रहा है, इसका मतलब है इसको जब आप डिवाइड करिए सिक्सटी से, आप देखिए कितना जो वो यहाँ पे मिल रहा है। सिक्सटी से नहीं, आप ऐसे देखिए सिक्सटी और सिक्सटी, ठीक है, वन ट्वेंटी होता है, तो यहाँ पे टू आवर हो गए, ठीक है। वन ट्वेंटी में से कितना बचा यहाँ पे, थर्टी बचा कि वन फिफ्टी होने के लिए, तो टू आवर और thirty minute, two hour thirty minute, ठीक है, टू आवर थर्टी मिनट, या हम लोग बोल सकते हैं वन फिफ्टी मिनट जो वो मिनट के बाद जो वो, वो फिर से आपस में मिलेंगे, ठीक है। और सॉरी मीटर पर मिनट, अच्छा यहाँ पे जो मीटर पर मिनट है और आपको आवर में पूछा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है आपको जो यहाँ पे देखिए, अच्छा ऑप्शन में टू आवर और थर्टी मिनट तो कहीं पे दिखाई नहीं दे रहा है, अब क्या करें, फाइव आवर है, टू आवर है, थ्री आवर है, तो आप इसको चेक करिए लास्ट वाले को, यही आंसर होने वाला है फाइव ओवर टू आवर। तो फाइव ओवर टू आवर का क्या मतलब है, फाइव ओवर टू आवर का मतलब क्या है, देखिए एक आवर में होते हैं सिक्सटी मिनट, तो फाइव ओवर टू आवर में होंगे सिक्सटी, मल्टीप्लाई बाई सिक्सटी हो जाएगा ना, तो यहाँ पे टू से काट दो सिक्सटी, यहाँ पे आ गया थर्टी टू या सिक्सटी और थर्टी मल्टीप्लाई फाइव कर दो, थ्री फाइव वन फिफ्टी आ रहा है, तो one fifty minute, one fifty minutes, या आप बोल दो वन फिफ्टी मिनट का मतलब जब वो यहाँ पे क्या है five over two hours, five over two hours, हाँ तो फाइव ओवर टू का मतलब जब क्या हुआ, हमने इसको मिनट में चेंज कर दिया, तो फाइव ओवर टू मतलब आवर्स में है, और अगर मैं इसको बोलूँ तो वन फिफ्टी मिनट है, ठीक है। तो कुछ इस तरह से जब आप इसको आ, कर सकते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अच्छा नेक्स्ट क्वेश्चन फोर्टी सिक्स है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपने बहुत बार जो प्रैक्टिस किया होगा कि जैसे ट्वेंटी फाइव ए के जी में है, ये ग्राम में है, उसको जो वो डेसिमल में चेंज करना है तो ये किलोग्राम में ही बनेगा। आप इसको ऐसे कहते हैं जैसे डेसिमल है, जैसे यहाँ पे लिखा है फोर ट्वेंटी सिक्स देखिए ट्वेंटी सिक्स किलोग्राम, आप इस फाइव ग्राम को जो वो किलोग्राम में चेंज कर दीजिए, तो एक ग्राम में जो वो कितने किलोग्राम होते हैं, वन ओवर थाउजेंड होते हैं या zero point zero zero one होते हैं, ऐसे बोल सकते हैं। तो पाँच ग्राम में कितने हो जाएंगे, पाँच ग्राम में फाइव ओवर थाउजेंड हो जाएगा, ठीक है। या आप इसको ऐसे बोल दो zero point zero zero five हो जाएगा, ठीक है। आप अब इसकी जगह जो वो क्या बन गया, zero point zero zero five बन गया। बस आपको जो वो ट्वेंटी सिक्स के साथ इसको प्लस करना था, क्योंकि हमने जो वो डेसिमल वाला जो कंसेप्ट है वो जो वो लगा करके इसको किलोग्राम में ही चेंज कर दिया है, क्योंकि आप ऑप्शन में देख रहे होंगे कि ऑप्शन में जो किलोग्राम है सभी में, तो इसको प्लस करेंगे जब इसके साथ, तो यहाँ पे ट्वेंटी सिक्स तो ट्वेंटी सिक्स ही था, और इसमें प्लस करेंगे फाइव ग्राम को अभी हमने चेंज किया तो ये बन गया हमारे पास zero point zero zero five. तो जब डेसिमल वालों को प्लस करते हैं, आपको बताया कि डेसिमल के नीचे डेसिमल, टेंस प्लेस के नीचे टेंस प्लेस, वंस प्लेस के नीचे वंस प्लेस, तो ये बन जाएगा twenty six point zero zero five. जिसको एक कैलकुलेशन समझ नहीं आ रही है वो जो वो अलग से मैसेज कर सकते हैं कि मुझे ये वाला प्लस ही नहीं करना आ रहा है कि कैसे किया प्लस, उसको जो वो थोड़ा सा बेसिक्स जो वो समझने की ज़रूरत है, वो जो वो प्रैक्टिस, उसको प्रैक्टिस ज़्यादा से ज़्यादा करने की ज़रूरत है। तो twenty six point zero zero five K G जो वो हमारा आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर कहाँ चला गया, हाँ question number forty seven. Forty seven में इसने बोला है कि at what rate a sum of six thousand will amount to seven hundred seven thousand eight hundred in five year. ये काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। आपने जो सिंपल इंटरेस्ट वाला जो फार्मूला है वो जो पढ़ रखा है कि उसमें क्या होता है, मूलधन मतलब कि प्रिंसिपल, दर, दर मतलब कि रेट, और समय मतलब कि टाइम, और अपॉन में होता है हंड्रेड, ठीक है। ये हमारा फार्मूला होता है सिंपल इंटरेस्ट का। देखिए अब इस क्वेश्चन में जो क्या क्या गिवन है हमारे पास, इसमें यही बोला है कि कौन कितने रेट पर जो वो सिक्स थाउजेंड जो वो ये बन गया सेवन थाउजेंड एट हंड्रेड पाँच साल में, तो मतलब कि हमें दर निकालना है, ठीक है, दर निकालना है, बाकी सब कुछ गिवन है। अच्छा सिंपल इंटरेस्ट क्या हुआ, सिंपल इंटरेस्ट हुआ जो आपको ज़्यादा देना पड़ा, तो इसके लिए आपको जो कितना देना पड़ा, सेवन थाउजेंड एट हंड्रेड देना पड़ा, सिक्स थाउजेंड आपने लिया था, ऐसे आप इसको सोच सकते हैं। तो इसको जब अगर मैं माइनस करूँ तो सेवन सेवेंटी एट हंड्रेड में से सिक्स थाउजेंड या seven seven thousand eight hundred में से सिक्स थाउजेंड माइनस करेंगे तो मेरे ख्याल से आ जाएगा एटीन हंड्रेड, ठीक है, अठारह सौ बन रहा है। तो मतलब कि सिंपल इंटरेस्ट जब हमारे पास अठारह सौ है तो इसको मैं जब पुट करके और मूलधन की जगह जो सिक्स थाउजेंड पुट करूँगा, ये डायरेक्ट कट जाएगा इधर। समय जब हमारे पास पाँच साल गिवन है पर एनम, ठीक है। तो इसको सॉल्व करूँगा मैं, तो मैं इधर ही सॉल्व कर लेता हूँ थोड़ा सा इसको जूम करके यहाँ जैसे खाली जगह पर, ठीक है। देखिए क्या क्वेश्चन था, मैं फिर से लिख लेता हूँ। सिंपल इंटरेस्ट हमारे पास था, देखिए मैं लिखा P R T, P R T upon hundred, P मतलब प्रिंसिपल, are मतलब रेट, टी टाइम्स और नीचे आ गया हंड्रेड। अभी मैंने बताया सिंपल इंटरेस्ट जो वो माइनस कर दिया हमने, कितना बचा, अठारह सौ आया, ठीक है, अठारह सौ, ये डेसिमल नहीं है, ठीक है, अठारह सौ है यहाँ पे। इक्वल टू पी कितना था यहाँ पे, पी जो वो हमने अभी निकाला सिक्स थाउजेंड, निकाला नहीं, एक ही बनता, ठीक है। और आर जब हमने निकालना है तो आर को आर ही रख दिया, टी जो वो हमारे पास पाँच था, पाँच मैंने यहाँ पे लिखा और हंड्रेड नीचे आ गया। अब देखिए आर निकलेगा, आर को रहूँगा, आर को रखूँगा मैं इसी साइड, बाकी मैं सब कुछ जो वो दूसरी साइड घुमा दूंगा, तो देखिए क्या बन जाएगा अठारह सौ, ये जो हंड्रेड है ये जो वो ऊपर जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा, दो जीरो इसके साथ और चिपका दी मैंने, और अपॉन में ये जो सिक्स थाउजेंड है मल्टीप्लाई हो रहा है ऊपर, ये डिवाइड हो जाएगा, सिक्स थाउजेंड डिवाइड हो गया। और ये जो पाँच है ये भी जो वो मल्टीप्लाई हो रहा है ये भी डिवाइड हो जाएगा। तो तीन जीरो से तो तीन जीरो मैंने सीधी ही काट दी, ठीक है। और सिक्स से आपको पता है कि एटीन कट जाता है, सिक्स थ्री जा एटीन, तो यहाँ पे तीन जीरो कट गई थी, एक जीरो बची थी, तो यहाँ पे आ गया थर्टी, और फाइव से थर्टी कट जाता है, सिक्स फाइव से thirty, six will be the right answer. काफ़ी अच्छा क्वेश्चन था, सिक्स परसेंटेज जो हमारी दर थी, काफ़ी इंटरेस्टिंग था वैसे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, what will be the depth of a cubical pond whose volume is seven to nine metre cube. ये काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है क्योंकि इसमें जो वो क्यूब वाला लॉजिक है। देखिए आपको जो बोला जाता है कि स्क्वायर लर्न करिए, क्यूब लर्न करिए, तो क्यूब जो वो आप फिफ्टीन तक लर्न करिए, स्क्वायर जो वो थर्टी तक लर्न कर लीजिए अगर आपको कोई एग्जाम देना है तो। आप सोचते हैं कि कहाँ पे काम आएगा, देखिए यहाँ पे काम आएगा वो सेवन। देखिए आपको बताया इससे बोला डेप्थ ऑफ क्यूबिकल पॉन्ड है, एक पॉन्ड मतलब एक कुआँ है, ठीक है, घनाकार जलाशय है, तो कुआँ जो वो कुछ इस तरह से है, क्यूब के फॉर्म में है। अगर हम क्यूब में ध्यान से देखें तो क्यूब तो स्क्वायर से बनता है, स्क्वायर की सभी साइड इक्वल होती है, स्क्वायर की सभी साइड इक्वल होती है, इसका मतलब इसकी लेंथ ब्रेड्थ हाइट सब कुछ वो एस ही होगा, मतलब कि एक ही होगी। और अगर हम इसकी इसकी वॉल्यूम की बात करें, वॉल्यूम का फार्मूला बन जाता है base of area, sorry area of base, तो कितना है बेस, बेस में क्या है, बेस में जो वो स्क्वायर है, तो स्क्वायर का होता है साइड मल्टीप्लाई साइड, और इसकी हाइट भी तो ऐसी है, तो साइड क्यूब इसका फार्मूला बन जाता है। और ए हमारे पास गिवन है सेवन टू नाइन। तो अगर हमारे पास देखिए साइड क्यूब का फार्मूला है, साइड, साइड क्यूब जो वो कितना है सेवन टू नाइन, तो आप देखिए कि साइड बन जाएगा सेवन टू नाइन और क्यूब रूट जो इसके ऊपर आ जाएगा सेवन टू नाइन। किसका क्यूब रूट होता है ए आपको पता होना चाहिए था। अब आपको अगर क्यूब नहीं पता है तो आपको कैसे पता होगा कि नाइन का क्यूब जो वो सेवन टू नाइन होता है। अगर आपको जो वो एट का क्यूब नहीं पता है तो क्या पता यहाँ पे फाइव वन टू होता है, एट का क्यूब फाइव वन टू होता है। सेवन का क्यूब तो आपको कभी भूलना ही नहीं है, सेवन थ्री फोर सेवन जो वो सेवन का क्यूब होता है, ठीक है। तो आपको जो वो आ, तो आपको जो वो यहाँ पे सेवन टू नाइन किसका होता है, नाइन का होता है, तो nine will be the right answer, nine metre, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, question number forty nine. Question number forty nine जो वो बॉडमास से रिलेटेड क्वेश्चन है, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है अभी वैसे तो। इसको मैं जो वो वाइट बोर्ड पे सॉल्व करूँगा लास्ट में, ठीक है। पहले इसको देख लेते हैं लास्ट वाले को, फिफ्टीन लास्ट क्वेश्चन, ठीक है। सेकंड लास्ट ये जो क्वेश्चन है उसको हम जो वाइट बोर्ड पे जो वो सॉल्व करेंगे इस क्वेश्चन के बाद, ठीक है। देखिए यहाँ पे लिखा है in what time a train whose length hundred metre, ये भी काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, ट्रेन से रिलेटेड क्वेश्चन है और एक अच्छा क्वेश्चन है, बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है। इसने बोला कि in what time train whose length, train है उसकी लेंथ जो उसने बोला है हंड्रेड मीटर है, ठीक है। ट्रेन है हंड्रेड मीटर लेंथ है, moving with the speed of, वो जो वो चल रही है सिक्सटी किलोमीटर पर आवर की स्पीड से। इसने बोला crosses a platform whose length one fifty, तो कितने टाइम में जो वो, वो जो वो प्लेटफॉर्म को जो वो पार करेगी जिसकी लेंथ जो वो वन फिफ्टी मीटर है। अब देखिए क्योंकि टाइम पूछा है हमारे पास, टाइम पूछा है ना, टाइम का फार्मूला अभी हमने डिस्कस किया, स्पीड का फार्मूला होता है डिस्टेंस ओवर टाइम, और टाइम का बन जाएगा डिस्टेंस अपॉन स्पीड। अब आपको यहाँ पे देखना है डिस्टेंस ओवर स्पीड। डिस्टेंस हमारे पास गिवन है, डिस्टेंस जो वो कितनी है, प्लेटफॉर्म की डिस्टेंस है 150 और ट्रेन की डिस्टेंस है 100। ये दोनों को जो वो लेना पड़ता है, ठीक है, ध्यान रखिए इन दोनों को जो वो डिस्टेंस पर लेना पड़ता है। 150 और 100 हो गया 250, ठीक है, 250 मीटर हो गया, 250 मीटर। अच्छा ये जो क्वेश्चन है ना वो थोड़ा सा खतरनाक वाला क्वेश्चन है, खतरनाक कुछ नहीं है, बस डेसिमल में जो वो जाने वाला है मेरे ख्याल से। तो यहाँ पे 250 जो मीटर आ गया और नीचे जो वो आपको क्या करना है, नीचे जो आपको, अच्छा ये तो मीटर में आ गया, आपको जो स्पीड दी है वो तो 60 किलोमीटर में दी है, किलोमीटर में दी है, इसका मतलब यूनिट तो सेम होने चाहिए थे। तो आप जो वो इस किलोमीटर को जो वो चेंज कर दो, किसमें, मीटर में चेंज कर दो। तो 60 किलोमीटर में, किलोमीटर को जब मीटर पर सेकंड में चेंज करते हैं तो आपको पता है कि फाइव ओवर एटीन से हम लोग मल्टीप्लाई करते हैं। अगर हमने मीटर पर सेकंड में गिवन हो हमें तो जो हम एटीन ओवर फाइव से मल्टीप्लाई करते हैं, उल्टा करते हैं, ठीक है। तो यहाँ से मुझे लगता है कट जाएगा, हम्म, कितने कितने से कट रहा है, सिक्स से कट रहा है, सिक्स टेन जा एंड सिक्स थ्री जा, ठीक है। तो टेन फाइव जा फिफ्टी, फिफ्टी ओवर थ्री आ गया, fifty over three sixteen three जा होता है फोर्टी एट, तो सिक्सटीन पॉइंट समथिंग का सिक्सटीन पॉइंट सिक्स सेवन आ जाएगा, सिक्सटीन पॉइंट सिक्स सेवन। तो सिक्सटीन पॉइंट सिक्स सेवन का क्या मतलब है, ये जो वो क्या निकला अभी सिक्सटीन पॉइंट सिक्स सेवन जो वो क्या निकला, ये हमने जो वो इसको किलोमीटर को जो वो मीटर में चेंज किया, क्योंकि हमारे पास यूनिट जो वो सेम होने चाहिए थे, यूनिट सेम होने चाहिए थे। तो टाइम का फार्मूला है हमारे पास distance over speed, distance over speed, distance हमने जो वो अभी बताई वन फिफ्टी प्लस हंड्रेड, ठीक है, कितना हो गया ये हो गया टू हंड्रेड फिफ्टी। तो टू फिफ्टी अपॉन में अब जो सिक्सटी था नीचे उसको हमने चेंज किया सिक्सटीन पॉइंट सिक्स सेवन में, ठीक है। आप इसको सॉल्व करेंगे तो यहाँ पे नीचे हंड्रेड है, ये मल्टीप्लाई हो जाएगा, फिर इससे जो आप डिवाइड कर लेंगे और आप जो वो आपको आंसर मिलेगा फोर्टीन पॉइंट नाइन, और फोर्टीन पॉइंट नाइन जो वो आपको बताया किसके नज़दीक है, फोर्टीन पॉइंट नाइन है, तो फोर्टीन मत लीजिए, सिर्फ किसके नज़दीक हुआ है, जो फिफ्टी के नज़दीक हुआ, तो फिफ्टीन सेकेंड जो वो आपको लगेंगे इस प्लेटफॉर्म तक पहुँचने के लिए। तो अब ये जो लास्ट वाला क्वेश्चन है इसको जब हम व्हाइट बोर्ड पे सॉल्व करते हैं, मैं एक बार इसको जो वो नोट कर लेता हूँ, फिर व्हाइट बोर्ड पर लिखूंगा मैं फिर से। आ, या ऐसा करते हैं कि इसको मैं थोड़ा सा जूम करके इधर ही सॉल्व कर लेते हैं, क्या पता यहाँ से यहाँ पर ही क्वेश्चन वो सॉल्व हो जाए। पहले जो वो तो आपको पता है बॉडमास में जो वो डिवाइड करते हैं, यहाँ पे डिवाइड है, यहाँ पे डिवाइड है, तो ये बन जाएगा सिक्स को थ्री से डिवाइड करेंगे, यहाँ पे आ जाएगा थ्री टू जा सिक्स, टू आ गया इसकी जगह, और फिफ्टीन फाइव जा, सॉरी फिफ्टीन फाइव जा नाइन फाइव जा होता है फोर्टी फाइव, तो यहाँ पे आ गया नाइन, तो ये बन गया। अब देखिए डिवाइड तो मैंने कर दिया, आ, इनको डिवाइड कर दिया, तो इसकी जगह मैं जो वो यहाँ पे नाइन लिखूँगा और इसकी जगह जो वो मैं यहाँ पे टू लिखूँगा, ठीक है। बाकी मैं मल्टीप्लाई भी साथ साथ में कर लेता हूँ, इसके बीच में मल्टीप्लाई है तो नाइन फोर जा हो गया फोर्टी फाइव, तो यहाँ पे आ गया फोर्टी फाइव। अब इस इन इन के बीच में जो फोर्टी फाइव लिख दिया, मल्टीप्लाई जो वो यहाँ पे है सेवन थ्री ट्वेंटी वन होता है, तो मैं जो वो इसको थोड़ा सा चेंज करके लिख लेता हूँ ज़रा, रेड में लिखते हैं अब। तो यहाँ पे आ गया ट्वेंटी वन प्लस फोर, तो ट्वेंटी वन प्लस फोर चलिए बाद में करते हैं। यहाँ पे माइनस है, माइनस कितना हो जाएगा माइनस टू और माइनस सेवन, और आगे ये बचा था हमारे पास फोर्टी फाइव, यस फोर्टी फाइव, तो प्लस था, प्लस का फोर्टी फाइव जो मैंने यहाँ पे लिखा था फिर से लिख लिया फोर्टी फाइव और प्लस का फोर्टी नाइन।
तो आप जब इनको प्लस करेंगे फोर्टी फाइव और फोर्टी नाइन को, और देखिए ट्वेंटी वन और फोर तो ट्वेंटी फाइव हो गया, ठीक है। तो ट्वेंटी फाइव और आपको प्लस करना है फोर्टी फोर्टी फाइव और फोर्टी नाइन, तो forty five and forty nine को प्लस करिए, नाइन और फाइव पाँच पाँच दस उन्नीस, एक आ गया यहाँ पे, चार और चार आठ नौ दस ग्यारह, एक सौ उन्नीस आ रहा है, ठीक है। एक सौ उन्नीस माइनस सात और दो होते हैं नाइन, तो यहाँ पे आ गया नाइन, तो एक सौ उन्नीस में से नाइन माइनस हुए तो मेरे ख्याल से आ जाएगा एक सौ दस, एक सौ उन्नीस में से नाइन माइनस हुए एक सौ दस ही बचेगा मेरे ख्याल से। एक सौ दस जो हमारा आंसर होना चाहिए, जो कि हमारे ऑप्शन में है नहीं। तो इसका मतलब है कि हमने जो वो गलत जो वो कर दिया है। एक बार फिर से चेक करते हैं ज़रा, यहाँ पे आ गया था हमारे पास टू, ठीक है, तो ये बन गया था ट्वेंटी वन। फिर से चेक करते हैं, plus four minus two minus seven, यहाँ पे आ गया था थर्टी सिक्स, यहाँ पे आ गया था फोर्टी नाइन, ठीक है, ऐसे बना था कुछ। इनको और इसको प्लस करना था और यहाँ पे ट्वेंटी फाइव प्लस करना था, ये आ गया सिक्स और नाइन और वन, ठीक है। अच्छा यहाँ पे गड़बड़ कर दी मैंने, जो वो जीरो नहीं लिया, तो यहाँ पे बना है one one ten, sorry one one zero बना है, वन हंड्रेड टेन, तो माइनस करना था सेवन और टू नाइन, तो माइनस करेंगे तो ये आ जाएगा एक सौ एक, तो एक सौ एक जो वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। देखिए जल्दबाजी में जो वो क्वेश्चन को सॉल्व नहीं करना है, ठीक है, तभी तो मैं बोल रहा था व्हाइट बोर्ड पे ओपन करना है, लेकिन मैंने जल्दबाजी की कि यहाँ पे ही सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। तो बताइए आपको ये वीडियो कैसी लगी, अगर अच्छी लगी हो देखिए पेन पेंसिल लेकर के बैठिए और इन क्वेश्चन को सॉल्व करिए। Okay, thank you, bye bye, good night.